Hello everyone, welcome back to Target for IQ. आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटा सा अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ। अनाउंसमेंट है कि जो हमने CrPC की सीरीज स्टार्ट करी थी जिसमें मैं बेयर एक्ट की पीडीएफ खोल के आपको समझाता था, बट अब मैं थोड़ी सी अपनी स्ट्रेटेजी चेंज कर रहा हूँ। क्यों चेंज कर रहा हूँ, इसके पीछे रीज़न है कि ये जो मैं स्ट्रेटेजी लेकर आऊँगा ये आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंस रखेगा। क्यों? क्योंकि कम टाइम में आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को समझ पाओगे। I hope ये चीज़ वर्क कर जाए। अगर ये चीज़ आपको जो मैं ये फॉर्मेट में पढ़ाऊंगा, अगर आपको ये चीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा कि ये स्ट्रेटेजी आपको पसंद आई। अगर आई तो हम फॉलो करेंगे, नहीं आई तो हम वापस से अपनी जो बेयर एक्ट की पीडीएफ है वो लेकर समझाना स्टार्ट कर देंगे। आज से पहले जो क्लास हुई थी उसमें हमने अरेस्ट से पहले प्रोविजंस यानी 34 तक हमने कवर कर लिया था। अब हम करते हैं सेक्शन 35 जो कि बात करता है अरेस्ट विदाउट वारंट, यानी कि अगर किसी इंसान को अरेस्ट कर करा जाएगा तो ऐसी क्या सिचुएशन है, क्या सर्कमस्टेंसेस होंगे कि उसको विदाउट वारंट हम अरेस्ट कर सकते हैं। बीएनएसएस में सेक्शन 35 है ये, बट ओल्ड CrPC में वो सेक्शन 41 डील करता था, तो हमें सेक्शन नंबर भी ओल्ड और न्यू के याद रखने हैं। ठीक, तो पहले तो हम पढ़ते हैं ग्राउंड्स। ऐसे 10 ग्राउंड्स हैं जिन ग्राउंड्स पे हम अरेस्ट कर सकते हैं विदाउट वारंट। ठीक, पहला, अगर किसी इंसान ने कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट कर दिया है। कॉग्निजेबल ऑफेंस मैंने बताया था जब डेफिनेशन क्लॉज पढ़ रहे थे कि कॉग्निजेबल ऑफेंस वो ऑफेंस होते हैं जिसमें पुलिस ऑफिसर के पास पावर है कि वो किसी इंसान को विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकता है। ठीक, तो पहला हमारा हो गया ग्राउंड कॉग्निजेबल ऑफेंस, उस व्यक्ति ने कमिट कर दिया। दूसरा है प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर। प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर वो ऑफेंडर होते हैं जिसको हम पहले समन्स भेजते हैं, वो कोर्ट के सामने नहीं आते, फिर वारंट भेजते हैं, वो तब भी नहीं आते, फिर प्रोक्लेमेशन करते हैं और प्रोक्लेमेशन के जो हम प्रोक्लेमेशन करेंगे प्रोसीजर होता है, अगर वो भी फॉलो करके वो नहीं आता तो हम उस व्यक्ति को प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर घोषित कर देते हैं। अगर कोई व्यक्ति प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हो जाता है तो हम उसको विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकते हैं। ये जो पावर्स है यानी 10 ग्राउंड्स, जिन ग्राउंड्स पे हम पुलिस ऑफिसर अरेस्ट कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ पुलिस ऑफिसर ही करेंगे, कोई पर्सनल व्यक्ति नहीं कर सकता। तो ये जो 10 ग्राउंड्स है इसमें सिर्फ पुलिस ऑफिसर ही आपको अरेस्ट कर सकते हैं। तीसरा ग्राउंड है स्टोलन प्रॉपर्टी, यानी कि किसी व्यक्ति के पोजीशन में कोई स्टोलन प्रॉपर्टी है, यानी चोरी की हुई सामान अगर उसके पोजीशन में है तो पुलिस ऑफिसर आपको विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकती है। फोर्थ है ऑब्स्ट्रक्ट ए पुलिस ऑफिसर। अगर कोई पुलिस ऑफिसर कोई काम कर रहा है, अपनी ड्यूटी कर रहा है और उसकी ड्यूटी करने से अगर कोई व्यक्ति उसको रोकता है तो पुलिस ऑफिसर उसे विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकती है। ठीक, एक ये भी ग्राउंड है। फिफ्थ है हमारा डेजर्टर फ्रॉम आर्म फोर्सेस। अगर किसी आर्म फोर्सेस यानी कि अगर इन नेवी हुई, आर्मी, एयर फोर्स, वहां से कोई भागा हुआ है, यानी कि वो आर्म फोर्सेस में सर्व कर रहा है, ठीक, और वहां से वो भागा हुआ है, तो उस व्यक्ति को भी police officer without warrant arrest कर सकती है।
सिक्स्थ है हमारा committed offence out of India. अगर कोई व्यक्ति आउट ऑफ इंडिया कोई ऑफेंस करता है और बाद में वो इंडिया में पाया जाता है तो उसको भी विदाउट वारंट हम अरेस्ट कर सकते हैं। सेवेंथ है released convict commits a breach of rule under section 394 clause 5। जब हम किसी पर्सन को किसी कस्टडी से रिलीज करते हैं तो उस पर हम रूल्स यानी कुछ कंडीशंस लगाते हैं, ठीक। पुरानी सीआरपीसी में वो कंडीशन थी सेक्शन 356 क्लॉज 5 के अकॉर्डिंग, बट अब बीएनएसएस में सेक्शन 394 क्लॉज 5 के अकॉर्डिंग जो रूल्स आप रूल्स, रूल्स के अकॉर्डिंग आप पे जो कंडीशंस लगाई गई हैं, अगर आप वो फॉलो नहीं करते हो तो पुलिस ऑफिसर के पास पावर है कि आपको दोबारा से विदाउट वारंट वो अरेस्ट कर सकते हैं। एट्थ है requisition from another police station. ये जो रिक्विजिशन है ना, इसका मतलब होता है रिक्वेस्ट करना, कि अगर कोई एक पुलिस स्टेशन दूसरे पुलिस स्टेशन से रिक्वेस्ट करता है कि आप एक व्यक्ति को विदाउट वारंट अरेस्ट कर लो, तो दूसरा पुलिस दूसरा पुलिस स्टेशन जिसको रिक्वेस्ट भेजी गई है उसके पास पावर है कि वो अरेस्ट कर सकता है विदाउट वारंट, ठीक। नाइन्थ है ऑफेंस पनिशेबल सेवन ईयर्स से ज्यादा या फिर डेथ, यानी कि अगर किसी व्यक्ति ने कोई ऑफेंस किया है जिसकी पनिशमेंट सात साल से ज्यादा है या फिर डेथ पेनल्टी आप एज अ पनिशमेंट दे सकते हो, तो आप विदाउट वारंट उसको अरेस्ट कर सकते हो, ठीक। टेंथ है हमारा offence punishable less than seven और अप टू सेवन ईयर्स। और अगेन अगर किसी व्यक्ति ने कोई ऑफेंस किया और उसकी पनिशमेंट सात साल से कम या सात साल तक है तो भी आप विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकते हो। तो अगर हम देखें पॉइंट नंबर नाइन और पॉइंट नंबर टेन ऑलमोस्ट सेम बात करता है, बट यहाँ पे ना पनिशमेंट में डिफरेंस आ जाता है। अगर आपने कोई ऐसा ऑफेंस किया है जिसकी पनिशमेंट सात साल से ज्यादा है या डेथ पेनल्टी है, मतलब पनिशमेंट मिल सकती है डेथ पेनल्टी की, तो पुलिस ऑफिसर उसको अरेस्ट कर सकता है इस सस्पिशियस में कि उस, शायद इसने कोई ऑफेंस ऐसा किया है। बट जो टेंथ वाला पॉइंट है इसमें पुलिस ऑफिसर तभी अरेस्ट करेगा जब सात साल से कम और अप टू सेवन ईयर्स की है। और इसके साथ साथ क्या हो सकता है, पुलिस ऑफिसर को अपने रीजन भी रिकॉर्ड करने पड़ेंगे कि वो अरेस्ट क्यों कर रहा है। इस वाले यानी कि ग्राउंड नंबर टेन जो है इसमें आपको अपने रीजन भी रिकॉर्ड करने पड़ेंगे कि आप अरेस्ट क्यों कर रहे हो विद विदाउट वारंट, ठीक। तो मैंने यहां पे लिखा भी है, देखो, इफ अरेस्ट, अगर आप अरेस्ट कर रहे हो तो अपने रीजन रिकॉर्ड करोगे, और अगर आप अरेस्ट नहीं कर रहे हो, आपको लग रहा है कि नहीं जरूरत नहीं है उसको अरेस्ट करने की, चाहे उसने सात साल या सात साल तक का ऑफेंस किया है, हमें हम अरेस्ट नहीं करेंगे, तो भी आपको अपने रीजंस रिकॉर्ड करने पड़ेंगे, ठीक। अगर सात साल से ज्यादा करा है तो आप एकदम अरेस्ट कर लोगे, सात साल या सात साल से कम किया है तो आपको अपने रीजन रिकॉर्ड करने पड़ेंगे कि आपने इस व्यक्ति को विदाउट वारंट क्यों अरेस्ट किया है। अब यहां पे ना थोड़ा सा चेंज किया गया है ओल्ड CrPC और न्यू CrPC में। वो क्या किया है वो समझिए। जो हमारा सेक्शन 41 था ओल्ड CrPC में, वो हो गया सेक्शन 35, ठीक। और जो 41 ए था पुरानी CrPC में, उसी को सेक्शन 35 में डाल दिया गया है। यानी कि सेक्शन 41 क्लॉज, सेक्शन 41 ए के जो प्रोविजंस थे वो सेक्शन 35 में भी हमको मिलेंगे। तो मेरे को एक ये चीज बतानी थी, ये आप लिख लेना, काफी हेल्पफुल होगा, ठीक। अब जो मैंने सेक्शन नंबर 10 में बताया था, I mean जो पॉइंट नंबर 10 था जिसमें मैंने बोला था कि वो अगर अरेस्ट करेगा तो रीजन भी रिकॉर्ड करेगा, नहीं करेगा तो रीजन तब भी रिकॉर्ड करने पड़ेंगे। सपोज करो वो अरेस्ट नहीं कर रहा, ठीक, उसने बोला कि अरेस्ट करने की जरूरत नहीं है, तो फिर क्या होगा, तो उसको ना, यानी पुलिस ऑफिसर एक नोटिस भेजेगी, जिस व्यक्ति को अरेस्ट नहीं किया उसको नोटिस भेजेगी कि आप पुलिस स्टेशन में आइए टाइम टू टाइम, जिससे इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो सके, ठीक। तो यहां पे ये लिखा है नोटिस टू अपीयर, यानी कि उसको नोटिस भेजा जाएगा कि आपको पुलिस स्टेशन आना है, ठीक। ड्यूटी ऑफ पर्सन, यानी कि जिस इंसान को, जिस व्यक्ति को आपने नोटिस भेजा है उसकी ये ड्यूटी हो जाती है कि नोटिस में जो लिखा है उसके टर्म्स कंडीशंस को वो फुलफिल करे। यानी कि जिस तारीख को बोला है कि इस तारीख को आना है, या अपने साथ दूसरे व्यक्ति को भी लेना, लेकर आना है, या कोई और जो आपके पोजीशन में कोई थिंग है, कोई वस्तु है, तो उसको भी अपने साथ लेकर आना है। तो ये सारी ड्यूटी होगी पर्सन की, वो टर्म्स कंडीशंस जो नोटिस में है उन सबको फॉलो यानी कंप्लाई करे। If continue to comply the notice shall not be arrested. जैसी नोटिस में जो टर्म्स और कंडीशंस हैं अगर वो फुलफिल करे जा रहा है तो उसको अरेस्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक। ये भी सेक्शन नंबर 35 में मेंशन किया गया है। फोर्थ बोलता है अगर वो टर्म और कंडीशन को फुलफिल करने से चूक जाता है, यानी एक या दो अपीयरेंस में नहीं आता वो, तो फिर अगर पुलिस ऑफिसर चाहे तो उसको अरेस्ट कर सकती है। क्यों? क्योंकि यहां पे मे वर्ड लिखा है, अगर पुलिस ऑफिसर चाहे तो, यानी डिस्क्रिशन है पुलिस स्टेशन, पुलिस ऑफिसर की कि अगर वो चाहता है तो अरेस्ट कर सकता है, नहीं चाहे तो वो नहीं करेगा, ठीक। अब एक न्यू कंसेप्ट CrPC में यानी बीएनएसएस में ऐड कर दिया जो पुराने ओल्ड CrPC में बिल्कुल भी नहीं था। अब क्या हुआ, यहां तक तो मैंने जो आपको पढ़ाया ये ओल्ड CrPC में लिखा हुआ है, यानी 41 ए में लिखा हुआ था, जो कि अब हमने 35 में पढ़ा है। अब हम अगर उसको अरेस्ट करने जा रहे हैं कि हमने उसको नोटिस भेजा, वो एक दो हियरिंग में तो आ गया पुलिस स्टेशन, फिर वो नहीं आया, या जो टर्म्स और कंडीशंस नोटिस में थी वो उसने फॉलो करी ही नहीं, ठीक, तो अब पुलिस ऑफिसर क्या करेगी, उसको अरेस्ट करेगी। अब न्यू कंसेप्ट आया है कि अरेस्ट करने के लिए आपको किसी अथॉरिटी की परमिशन की जरूरत पड़ेगी। अगर आप पुलिस ऑफिसर अगर व्यक्ति को अरेस्ट करने जा रहा है तो उसको डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की परमिशन चाहिए या उससे ऊपर के अथॉरिटी की, ठीक। तो डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की आपको परमिशन चाहिए, आप तभी अरेस्ट कर पाओगे।
किन ऑफेंसेस में कि आपको इन परमिशन चाहिए, तो ऑफेंस यानी कि जो व्यक्ति ने ऑफेंस किया है, क्राइम किया है, वो कैसा पनिशेबल होना चाहिए कि जो उसकी पनिशमेंट है अप टू थ्री इयर्स या फिर इम्प्रिजनमेंट अप टू थ्री इयर्स की, लेस देन थ्री इयर्स, यानी कि जो व्यक्ति ने कोई ऑफेंस किया है उसकी पनिशमेंट तीन साल से कम की होनी चाहिए। ठीक, तो ये जो मैं बॉक्स में मैंने बनाया है ना, ये कंडीशंस हैं कि अगर आप अरेस्ट करने जा रहे हो तो ये तीन कंडीशंस को आपको ध्यान रखना है। पहली कंडीशन है परमिशन चाहिए किसकी, डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की, किन ऑफेंस से रिलेटेड, कि अगर उसकी पनिशमेंट तीन साल से कम की है। ठीक, और ये जो पर्सन है आप जिसको अरेस्ट करने जा रहे हो वो कौन से पर्सन होने चाहिए, इन्फॉर्म कि अगर कोई बीमार है तब, या अबव सिक्सटी इयर्स, या उसकी एज साठ साल से ऊपर की है। तो ये याद रखना है कंडीशंस, ये तीन न्यू कंडीशंस ऐड की गई हैं, पहले नहीं थी बट अब हो गई हैं। पहली क्या है, परमिशन चाहिए किसकी, डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की। दूसरी क्या पर, कंडीशन है कि आपने जो ऑफेंस किया है उसकी सजा तीन साल से कम की होनी चाहिए, और किन व्यक्तियों के लिए, जो इन्फॉर्म है या जिसकी एज साठ साल से ऊपर की है। ठीक, ये आपका सेक्शन नंबर थर्टी फाइव है। अगर हम इसमें बेरे के अकॉर्डिंग चलते तो ये काफी लंबा है, ठीक, और उसे पढ़ते पढ़ते आप भी बोर होते, मुझे पढ़ाने में मजा नहीं आता, तो ये मैंने एक नया कंसेप्ट लिया है, आई होप आपको ये पसंद आया हो। ठीक, अब सेक्शन 36 की बात करते हैं, प्रोसीजर ऑफ अरेस्ट। ठीक, इसमें लिखा है ये जो सेक्शन 36 है ये ओल्ड CrPC का सेक्शन 41 बी है। जो हमारा ओल्ड CrPC में सेक्शन 41 बी था, अब वो हो गया सेक्शन 36। तो इसमें क्या लिखा है कि आप जब अरेस्ट करने जाओगे, कोई पुलिस ऑफिसर जो अरेस्ट करने जाएगा उसको क्या-क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। तो जब वो अरेस्ट करने जाएगा वो अपनी एक नेम प्लेट लगाएगा जो कि क्लियरली विजिबल हो कि हम जिसको अरेस्ट करने जा रहे हैं वो देख पाए कि हाँ मेरा क्या नाम है, मेरी क्या आइडेंटिटी है। ठीक, और अरेस्ट करते करते वक्त वो एक मेमोरेंडम ऑफ अरेस्ट भी बनाएगा। मेमोरेंडम ऑफ अरेस्ट होता है कि हाँ उसको लिखा जाएगा किस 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 व्यक्ति के सामने उसको अरेस्ट किया गया, हम किस व्यक्ति को अरेस्ट कर रहे हैं, वो एक मेमोरेंडम होता है और उसको बनाना होता है। ठीक, जब वो मेमोरेंडम ऑफ अरेस्ट बन जाएगा तो उसको अटेस्ट करेगा कम से कम एक विटनेस। ठीक, ये प्रीलिम से पूछा हुआ क्वेश्चन है, कितने विटनेस की जरूरत पड़ेगी अटेस्टेशन के लिए, तो एटलीस्ट एक विटनेस, यानी कम से कम एक विटनेस की तो जरूरत है। दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, वो अच्छी बात है, बट कम से कम एक विटनेस तो हमको चाहिए। ठीक, दूसरी क्या कंडीशन है, जब मेमोरेंडम ऑफ अरेस्ट बनेगा उसको एक विटनेस, कम से कम एक विटनेस अटेस्ट कर देगा, उसके बाद जो एक्यूज जिसको हम अरेस्ट करने गए हैं वो भी उस मेमोरेंडम में अपने साइन करेगा। ठीक, अब ये जो विटनेस है, ये विटनेस कौन हो सकता है, यानी कि जो मेमोरेंडम ऑफ अरेस्ट में हमने जिस विटनेस का अटेस्टेशन कराया था वो विटनेस कौन हो सकता है? तो वो आ, जिस व्यक्ति को हम अरेस्ट करने जा रहे हैं उसका कोई भी फैमिली मेंबर हो सकता है, या आपके आस पड़ोस में जो रिस्पेक्टेबल इंसान है वो भी हो सकता है। ठीक, फिर मैंने लिखा information accused right to give information to family और रिलेटिव। जैसे आपने उस व्यक्ति को अरेस्ट किया, उसके बाद आप उसको एक इन्फॉर्म करोगे, ये बोलोगे कि आपका एक अधिकार है कि हमने जो अरेस्ट किया है ना उसकी इंफॉर्मेशन आप अपने किसी फैमिली मेंबर या अपने किसी रिलेटिव या अपने किसी फ्रेंड को आप दे सकते हो। तो हम ये इंफॉर्मेशन एक्यूज को बोलेंगे कि आपको अरेस्ट किया है, आप इसकी इंफॉर्मेशन बताओ हमें किसको देनी है, आप हम बता देंगे, आप बस उसका नाम बताओ। ठीक, बट यहाँ पे एक्सेप्शन है, यानी कि हम उसको कब नहीं बताएँगे कि आपका ये राइट है कि आपकी जो अरेस्ट किया गया वो आप किसी और को बताएँ, हम तब नहीं बता सकते जो हमने मेमोरेंडम बनाया था ना, अगर उसमें आपके फैमिली मेंबर ने ही साइन करें, जो वो विटनेस है अगर वो खुद ही आपका फैमिली मेंबर है तो फिर हम अब हमें अक्यूज को ये बताने की जरूरत नहीं है कि आपका ये राइट है कि आप जो अरेस्ट हुए हो इसकी इंफॉर्मेशन आप किसको देना चाहते हो। क्यों? क्योंकि भाई जो फैमिली मेंबर है उसको तो ऑलरेडी पता चल गया है ना कि मेरे फैमिली में से किसी इंसान को अरेस्ट कर लिया गया है, तो ये एक एक्सेप्शन हो गया है। अब हम पढ़ते हैं सेक्शन 37। सेक्शन 37 बेसिकली अगर हम बात करें ओल्ड CrPC का सेक्शन 41 सी ही है, बट यहाँ पे ना हेडिंग चेंज कर दी गई है न्यू बीएनएसएस में, जिसमें बोल दिया गया डेजिग्नेटेड पुलिस ऑफिसर। ठीक, अभी डेजिग्नेटेड पुलिस ऑफिसर का क्या काम है इसमें पढ़ेंगे। तो state government shall establish police control room, जैसे कि इसमें लिखा है कि स्टेट गवर्नमेंट ने ना हर स्टेट में हर डिस्ट्रिक्ट में एक पुलिस कंट्रोल रूम एस्टेब्लिश करेगी। ठीक, और कहां कहां करेगी, या तो हर डिस्ट्रिक्ट में और हर स्टेट लेवल पे। ठीक, आपका पुलिस कंट्रोल रूम रहेगा। अब जो हमने ये पढ़ा था डेजिग्नेटेड पुलिस ऑफिसर, ये क्या है, यानी कि जब आपका पुलिस कंट्रोल रूम बन जाएगा उसके बाद एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। ठीक, जिसका काम होगा कि एक इंफॉर्मेशन को मेंटेन करके रखना, पुलिस स्टेशन में एक इंफॉर्मेशन को मेंटेन करके रखना। कैसी इंफॉर्मेशन, कि पुलिस ऑफिसर ने किस व्यक्ति को अरेस्ट किया है, किस ऑफेंस में किया है, ठीक, उस व्यक्ति का नाम क्या है, ये सारी information assistant sub inspector record में मेंटेन रखेगा। तो ये एक न्यू प्रोविजन ऐड किया है बीएनएसएस में। ठीक, सेक्शन 38 बात करता है meeting of advocate of his choice, यानी कि ये सेक्शन जो हमारा 38 है ये ओल्ड CrPC में सेक्शन 41 सी, 41 डी था, जिसमें बोला गया कि इंटेरोगेशन के समय एक्यूज्ड का ये राइट है कि वो अपने मन पसंदीदा एडवोकेट से मिल सकता है। प्रीलिम्स में क्वेश्चन है, पूछते हैं कि ये जो राइट है ये ड्यूरिंग इंटेरोगेशन है या थ्रू आउट इंटेरोगेशन है। तो ये याद रखना सिर्फ और सिर्फ ये ड्यूरिंग इंटेरोगेशन है, थ्रू आउट इंटेरोगेशन ये अधिकार नहीं है। ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, ध्यान से इसको सुनना। ठीक, अब सेक्शन 39 है अरेस्ट ऑन रिफ्यूजल।
यानी कि अभी तक हमने पढ़े थे कि अगर आपने कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है तो हम उसको विदाउट वारंट अरेस्ट कर लेंगे। बट सेक्शन 39 में बात करते हैं अगर कोई नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ है किसी पुलिस के सामने और वो पुलिस ऑफिसर आपसे पूछता है आपका नाम, आपका एड्रेस, और आप वो मना कर देते हो कि मैं नहीं बता रहा, या फिर आपने बताया तो बट पुलिस ऑफिसर को लग रहा है कि आपने ना झूठ बोल दिया है, तो इस सस्पिशियस पे पुलिस ऑफिसर चाहे तो आपको अरेस्ट कर सकता है। किस पे? कि अगर आपने या तो अपना नाम, अपना रेसिडेंस नहीं बताया, या फिर बताया है तो झूठा बताया, ऐसा लग रहा है पुलिस ऑफिसर को, तो इन दो कंडीशंस में आपको अरेस्ट किया जा सकता है विदाउट वारंट। ठीक, तो यहाँ पे वही लिखा है नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ है और आपने मना कर दिया नाम और रेसिडेंस बताने से, या फिर आपने झूठा, झूठ बताया कि हाँ ये मेरा नाम है या ये मेरा एड्रेस है, पुलिस ऑफिसर को लग रहा है ये झूठा है, तो आपको अरेस्ट कर लेंगे। ठीक, अगर आपको अरेस्ट किया है उसके बाद अरेस्ट करने के बाद आपने सच सच बता दिया कि मेरा ये नाम है, मैं यहां रहता हूं, तो अब ये जो दो प्रोविजंस हैं ये ऐड हुए हैं अभी, क्या क्या आपको छोड़ दिया जाएगा या तो बॉन्ड पर या बेल बॉन्ड पर। पुलिस ऑफिसर जो आपको अरेस्ट करके रखा है ना, या तो आपको बॉन्ड पे छोड़ दिया जाएगा या बेल बॉन्ड पर। अब बॉन्ड और बेल बॉन्ड कौन क्या होता है, ये जब हमने डेफिनेशन क्लॉज पढ़ा था हमने तब पढ़ा था। बट अगर एक छोटा सा आइडिया दूं, बॉन्ड होता है कि विदाउट श्योरिटी, आपको विदाउट श्योरिटी हम बॉन्ड पर छोड़ सकते हैं, और बेल बॉन्ड होता है विद श्योरिटी, यानी श्योरिटी लेंगे और आपको छोड़ देंगे। तो ये याद रखना, अगर पुलिस ऑफिसर ने आपको अरेस्ट किया है तो वो रिलीज कर सकता है जब आप सही सही अपना नाम और एड्रेस बता दो, उसके बाद आपको बॉन्ड या बेल बॉन्ड पर छोड़ सकते हैं। If not obtain, यानी कि पुलिस ने अरेस्ट कर लिया और उसके बावजूद भी आप अपना नाम और एड्रेस नहीं बता रहे हो, कब तक नहीं बता रहे हो भाई, 24 घंटे हो गए आपने नहीं बताया, या आपने बताया तो फिर हमने कहा कि ठीक है हम आपको छोड़ रहे हैं बट आपको बेल और बॉन्ड भरना है, बट आपने वो भी मना कर दिया कि नहीं मैं ये एग्जीक्यूट नहीं करूंगा, मैं नहीं भरूंगा, तब क्या होगा? तब पुलिस ऑफिसर नियरेस्ट मजिस्ट्रेट जिसका जुरिस्डिक्शन है इस केस पर, यानी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास हो या सेकंड क्लास हो, अगर उनका जुरिस्डिक्शन बनता है इस केस पर तो उनके पास हम उस पर्सन को लेके चले जाएंगे। ठीक, सेक्शन 40 बात करता है arrest by private person. Private person कैसे? मैं हो गया, आप हो गए, हमारे पास भी पावर है कि अगर हम चाहें तो किसी इंसान को अरेस्ट कर सकते हैं। अब किस ग्राउंड्स पर अरेस्ट करेंगे? पहला है नॉन बेलेबल और कॉग्निजेबल। अगर मेरे सामने किसी व्यक्ति ने कोई कॉग्निजेबल और वो नॉन बेलेबल ऑफेंस भी है, ठीक, तो मेरे पास यह अधिकार है कि मैं उसको विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकता हूं। दूसरा क्या ग्राउंड है? प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर। अगर मुझे पता चल जाता है कि मेरे सामने जो व्यक्ति बैठा है वो एक प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है, तो मैं उसको विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकता हूं।
अब इसमें एक न्यू कंसेप्ट ऐड किया गया बीएनएसएस में जो पहले नहीं था। क्या है इसमें कि आपने जैसे उसको अरेस्ट किया, प्राइवेट पर्सन ने अगर किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया है तो छह घंटे के अंदर अंदर उस इंसान को आपको पुलिस ऑफिसर के सामने देना पड़ेगा, उसको पुलिस ऑफिसर को सौंपना पड़ेगा। ये जो सिक्स आवर्स है ये पहले नहीं था, बट अब बीएनएसएस में ये कंसेप्ट दे दिया गया है कि जैसे ही आप अरेस्ट करोगे आप छह घंटे के अंदर पुलिस ऑफिसर के सामने, पुलिस ऑफिसर उसको सौंप दोगे। ठीक। If section 35 apply then police officer shall take him in custody. अब क्या होगा, जैसे प्राइवेट पर्सन ने अरेस्ट किया और पुलिस ऑफिसर के सामने ले गया, पुलिस ऑफिसर को लग रहा है कि इस व्यक्ति ने जो ऑफेंस किया है ना वो सेक्शन 35 के अकॉर्डिंग आ रहा है, यानी कि जब पुलिस ऑफिसर के पास पावर है कि किसी व्यक्ति को विदाउट वारंट अरेस्ट किया जा सकता है, तो अगर आप उसको लेके जा रहे हो, पुलिस ऑफिसर को लग रहा है कि इस पे सेक्शन 35 अप्लाई हो रहा है, तो पुलिस उस इंसान को अपनी कस्टडी में ले लेगी। ठीक। फिर अगर 35 नहीं लग रहा और पुलिस ऑफिसर को लग रहा है इस पे सेक्शन 39 लग रहा है, यानी कि किसने नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया और अपनी अपनी आइडेंटिटी नहीं रिवील कर रहा, तो उस केस में क्या होगा, उस केस पे उस पे सेक्शन 39 के जो प्रोविजंस दे रखे हैं वो अप्लाई होने स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक। और अगर सेक्शन 39 अप्लाई नहीं हो रहा, पुलिस को लग रहा है कि नहीं प्राइवेट पर्सन ने गलती से इसको अरेस्ट कर लिया है, तो पुलिस उसको रिलीज कर देगी। ठीक। सेक्शन 41 में है अरेस्ट बाय मजिस्ट्रेट, यानी कि जो हमारे जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स होते हैं उनके पास भी पावर है कि वो किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं। ठीक। तो यहाँ पे देखो ये लिखा है, चाहे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हो या जुडिशियल मजिस्ट्रेट हो, उनके सामने अगर कोई ऑफेंस हुआ है, उनकी प्रेजेंस में कोई ऑफेंस हुआ है, तो या तो वो खुद उस व्यक्ति को अरेस्ट कर लेंगे, ठीक, या फिर किसी और दूसरे व्यक्ति को बोल देंगे कि आप जाके अरेस्ट कर लो। सपोज हमारे जज साहब सुबह मॉर्निंग वॉक पे निकले, उनके सामने कोई ऑफेंस हो गया, तो जज साहब के पास क्या ऑप्शन है कि वो खुद अरेस्ट करेंगे, पहला। दूसरा, उनके आसपास अगर कोई व्यक्ति घूम रहा है तो उसको बोल देंगे आप इसको अरेस्ट करो। ठीक। तो ये दो पावर्स हैं हमारे एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास। अब सेक्शन 42 में है प्रोटेक्शन ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, यानी कि जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस में जो जवान होते हैं, जो ऑफिसर्स होते हैं, उनको एक प्रोटेक्शन दी गई है। कैसी प्रोटेक्शन? कि हम उनको अरेस्ट नहीं कर सकते। अगर अरेस्ट करना है तो हमें सेंट्रल गवर्नमेंट से कंसेंट की जरूरत पड़ेगी। ये एक प्रोटेक्शन, एक प्रिविलेज दिया गया है सेक्शन 42 के अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं सेक्शन 43 अरेस्ट how made, कि आप अगर किसी व्यक्ति को अरेस्ट करने जा रहे हो तो अरेस्ट कैसे करोगे, क्या प्रोसीजर होगा। ठीक। तो पहले एक जनरल रूल समझते हैं। जनरल रूल क्या होता है कि पुलिस जब किसी व्यक्ति को अरेस्ट करने जाती है तो यह मान लिया जाता है कि उसने ना अपनी सबमिशन नहीं करी, यानी कि सबमिशन इन द सेंस, अगर सपोज करो पुलिस ऑफिसर जा रही है किसी राम व्यक्ति को अरेस्ट करने, राम हो श्याम हो, ठीक, उनको अरेस्ट करने जा रही है, तो जनरली क्या करती है पुलिस, जाती है या तो उनका हाथ पकड़ेगी या उनको घेराबंदी कर लेगी कि आप अब अरेस्ट हो चुके हो। बट अगर उस व्यक्ति ने पहले से ही बोलकर या अपने किसी व्यवहार से ये दिखा दिया पुलिस ऑफिसर को कि मैं अपने आप को कस्टडी में सबमिट कर रहा हूं, तो तब पुलिस ऑफिसर ना तो आपको अरेस्ट, आपको फिजिकली टच नहीं कर सकती, यानी आपका हाथ नहीं पकड़ सकती। तो यहां पे जनरल रूल में मैंने यही बोला है कि जनरल रूल तो यह है कि पुलिस ऑफिसर आपको टच या कन्फाइन करेगी, बट इसका एक्सेप्शन है अगर आपने बोलकर या अपने एक्शन से ये दिखा दिया कि आपने जो अपनी कस्टडी है वो पुलिस के हवाले कर दी है, तो फिर पुलिस आपको टच नहीं करेगी। ऐसे ही अगर हम किसी वुमेन को अरेस्ट करने जा रहे हैं तो जनरल रूल तो ये है कि पुलिस ऑफिसर ये प्रिज्यूम कर लेगी कि जो वो वुमेन है जिसको अरेस्ट करने जा रहे हैं उसने अपनी कस्टडी पुलिस को दे दी है, ठीक। बट एक्सेप्शन क्या है? एक्सेप्शन है कॉन्ट्ररी सर्कमस्टेंसेस। जनरल रूल क्या है कि हम जा रहे हैं पूरी वुमेन को अरेस्ट करने तो हम वुमेन को टच नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि एक ये प्रिजम्पशन मानी जाती है कि वुमेन ने अपनी कस्टडी सबमिट कर दी है। बट अगर क्या हुआ, हम उसको अरेस्ट करने उसके घर गए और वुमेन भाग गई, भागने लगे, तो अब पुलिस ऑफिसर क्या करेंगे? अब ऐसा तो नहीं है कि बैठे रहेंगे बोलेंगे आओ आओ हम आपको अरेस्ट करने हैं, क्योंकि वो तो भाग रही है। तो इस कंडीशन में पुलिस ऑफिसर क्या करेंगे, वो भी उसके पीछे भागेंगे और उसको या तो टच टच करके उसका हाथ पकड़ के रोक लेंगे या फिर कन्फाइन कर लेंगे, उसको चारों तरफ से घेराबंदी कर लेंगे। और इस वुमेन को अरेस्ट करने के लिए जरूरी है एक वुमेन पुलिस ऑफिसर आपके साथ जरूर हो, ठीक। If forceful forcefully avoid the arrest, police may use all necessary means. इसमें क्या लिखा है, अगर जिस व्यक्ति को हम अरेस्ट करने गए हैं अगर वो वहां से भाग रहा है फोर्सफुली, अपना फोर्स यूज कर कर, पुलिस को धक्का मुक्की देकर, तो पुलिस के पास ये पूरा अधिकार है कि वो उस व्यक्ति को अरेस्ट करने के लिए जो भी कुछ हो सकता है वो सारे मीन्स को फॉलो कर सकती है, ठीक। अब ये हैंड कफ का, यानी जिसे हथकड़ी बोलते हैं, ये न्यू कंसेप्ट अपने बीएनएसएस में इंट्रोड्यूस हुआ है, पहले नहीं था। तो इसमें हैंडकफ क्या है कि जब हम किसी व्यक्ति को अरेस्ट करने जा रहे हैं तो हम उसको हैंडकफ कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि करना है, हम कर सकते हैं। या उस व्यक्ति को जिसको हमने अरेस्ट किया, हम कोर्ट के सामने उसको लेके जा रहे हैं तो भी हम उसको हैंडकफ कर सकते हैं, ठीक। अब वो व्यक्ति कौन कौन से हैं, जैसे हैबिचुअल ऑफेंडर जिसका नेचर हो चुका है बार बार क्राइम करने का, तो हम उसको हैंडकफ कर सकते हैं। एस्केप फ्रॉम कस्टडी, जो कस्टडी में था पुलिस की बट वो अब कस्टडी से भाग गया है, तो अगर वो दोबारा पकड़ा गया तो हम उसको हैंडकफ कर सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारे एक्ट्स हैं, जैसे टेररिस्ट आपने कोई एक्ट किया या ड्रग से रिलेटेड कोई क्राइम क्राइम कर दिया, या अपने बीएनएस में न्यू न्यू एक ऑफेंस इंट्रोड्यूस हुआ जिसे बोलते हैं ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, अगर आपने कोई ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कर दिया, ऐसे ना लिस्ट दे रखी है अपनी बीएनएसएस में, तो वो हमको एक बार देखनी है लिस्ट में क्या क्या है। तो ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें बता दी। अगर कोई हैबिचुअल ऑफेंडर हो, escape from custody, terrorist attack, drug related crime, organised crime, अगर किसी व्यक्ति ने ये ऑफेंसेस किए हैं, और भी ऑफेंसेस हैं जैसे रेप हो गया, मर्डर हो गया, ठीक, अगर ऐसे ऑफेंसेस किए हैं तो आप उसको हैंडकफ कर सकते हो, ये हमारे बीएनएसएस में लिखा है।
अब जिस व्यक्ति को हम अरेस्ट करने गए हैं हम उसकी डेथ कॉज नहीं कर सकते। किन ऑफेंसेस में? उन ऑफेंसेस में जो ऑफेंस उसने कमिट किया है और वो डेथ और एलआई से पनिशेबल नहीं है। ठीक, अगर पनिशेबल है तो कर सकते हैं, अदरवाइज हम नहीं करेंगे। फिर इसमें लिखा है वुमेन टू बी अरेस्टेड। अगर हम किसी वुमेन को अरेस्ट करने जा रहे हैं तो हमें कुन बा-, किस, आ, किस, किन बातों का ध्यान रखना है कि हम आफ्टर सनसेट और बिफोर सनराइज ही करेंगे। ऐसा नहीं कि अंधेरा हो गया और अब हम जा रहे हैं उसके घर उसको अरेस्ट करने, हम ये काम बिल्कुल भी नहीं कर सकते, ये CrPC ने मना कर रखा है। ठीक, अरेस्ट करने के लिए वुमेन पुलिस ऑफिसर ही होनी चाहिए। ठीक, बट हम जब अरेस्ट करने जा रहे हैं तो हमें किस अथॉरिटी की परमिशन की जरूरत है? अगर हम वुमेन ऑफ, आ, किसी वुमेन को अरेस्ट करने जा रहे हैं तो हमें जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की, आ, कंसेंट की जरूरत है। अब ये जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास कौन होंगे? ये वो होंगे जिस, जिनकी जुरिस्डिक्शन में या तो कोई अपराध हुआ है या जिनकी जुरिस्डिक्शन में हम अरेस्ट करने जा रहे हैं। ठीक, तो ये याद रखना जरूरी है। जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की कौन सी जुरिस्डिक्शन, या तो जहां पे अरेस्ट कर रहे हैं व-, उ-, आ, उस जुरिस्डिक्शन के जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की, या फिर जहां जिनकी जुरिस्डिक्शन में कोई ऑफेंस हुआ है। ठीक, तो आज की क्लास तक हम, आज की क्लास हम यहीं तक रखते हैं। अगर आपको ये कंसेप्ट या ये जो मेरा फॉर्मेट था पढ़ाने का पसंद आया तो प्लीज कमेंट में एक बार जरूर बताइएगा, हम फिर ऐसे ही अपनी क्लास कंटिन्यू रखेंगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.